Welcome guys to PC knowledge playlist. इस प्लेलिस्ट में हम लोग हर एक चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे, पीसी के हर एक कंपोनेंट्स के बारे में। तो गाइस शुरुआत हम लोग कर रहे हैं SSD के साथ। SSD मतलब solid state drive. हम लोग का पीसी में होता है एक स्टोरेज डिवाइस है गाइस। अच्छा, मैं थोड़ा सा आप लोगों को ब्रीफ में बता दूं कि हम लोग किस तरीका से हर वीडियो को कवर करेंगे। ये हम लोग का क्लास वन है। हम लोग जो भी कंपोनेंट को पकड़ेंगे हम लोग उसका थॉरोली हर एक चीज़ के बारे में बात करेंगे, उसके अंदर क्या-क्या चीज़ प्रेजेंट है, उसका हर एक चीज़ के बारे में, उसके बारे में बेसिक से एडवांस लेवल तक हम लोग हर एक चीज़ बताएंगे। मतलब पहले हम लोग पूरा वो कंपोनेंट का हर एक चीज़ को पकड़ पकड़ के बताएंगे और उसको पूरा कवर कर लेंगे। जितना ही वीडियो लगेगा, लाइक SSD का हो सके तो दस वीडियो हम लोग को बनाना पड़े तो दस वीडियो में अगर पूरा SSD कवर हो जाता है तो SSD पूरा पहले, सबसे पहले SSD पूरा कवर करेंगे। SSD कवर हो गया, फिर उसके बाद नेक्स्ट कंपोनेंट तक बढ़ेंगे और इसी तरीके से प्रोसेस हम लोग का चलते रहेगा, ठीक है। तो गाइस इस तरीके से हम लोग का ये पूरा पूरा का पूरा जो सीरीज होने वाला है ये चलने वाला है, ठीक है। तो पहले हम लोग अभी बात करेंगे SSD का। आज का क्लास फर्स्ट है, क्लास वन है, तो मैं एकदम बेसिक बात करूंगा। मैं आप लोग को SSD क्या है उसके बारे में थोड़ा सा डेफिनेशन और थोड़ा सा ब्रीफ में बता दे रहे हैं, क्योंकि आज का क्लास बहुत बेसिक क्लास है, ठीक है। तो guys SSD solid state drive, अब मैं बताता हूं इस चीज के बारे में कि क्यों ये फॉर्म हुआ, इसका जरूरत क्या था, फिर इसका बारे में थोड़ा सा बताता हूँ। solid state drive आप लोगों को पता है एक स्टोरेज डिवाइस है। हम लोग का कंप्यूटर में जो होता है, हार्ड डिस्क जो होता था एच एच डी होता तो HDD होता था हम लोग का कंप्यूटर में, उसका ये एक अल्टरनेटिव बोल सकते हो, एक हायर अल्टरनेटिव बोल सकते हो, वो है, ठीक है। अब क्या हुआ, हम लोग का जो सीपीयू था, पहले के ज़माने में जो सीपीयू था उसमें जो हम लोग क्लॉक स्पीड्स थे वो मेगाहर्ट्ज पे थे। तो उस टाइम हार्ड डिस्क क्या करता था, मतलब HDD क्या करता था, उस टाइम कोप अप कर पाता था सीपीयू के साथ, ठीक है। तो उस टाइम उतना कोई बहुत हाई फाई हम लोग को स्टोरेज डिवाइस का ज़रूरत नहीं था। HDD कितना हम लोग को फ्रीक्वेंसी देता है, मतलब अपना जो स्पीड कितना देता है, वो मैक्सिमम आप लोग को टू ट्वेंटी एम बी पी एस का स्पीड आप लोग को मैक्सिमम देता है, ठीक है। तो उस टाइम के हिसाब से वो सही था, इनफ था, तो मस्त चलता था। लेकिन जैसे जैसे हम लोग का सीपीयू जनरेशन इवॉल्व करते रहा और एडवांस होते रहा, हम लोग का क्लॉक स्पीड बढ़ते गया। अभी हम लोग गीगाहर्ट्ज पे आ गए हैं, ठीक है। अभी हम लोग को टू पॉइंट नाइन्टी या फिर थ्री या फिर फोर गीगाहर्ट्ज तक हम लोग का सीपीयू जाता है, तो उसको कोप अप नहीं कर पाता है हम लोग का HDD, ठीक है। तो जिसका वजह से क्या होता है, हम लोग कंप्यूटर में बॉटल नेक होता है, तो जिसका वजह से कंप्यूटर का दुनिया में SSD को लॉन्च करना पड़ा, जो कि हम लोग का हार्ड डिस्क से ज़्यादा फास्ट है और हम लोग का सीपीयू के साथ कोप अप कर पाता है और बॉटल नेकिंग इश्यूज कुछ नहीं होता है, ठीक है। अब हम लोग का SSD में बहुत सारा टाइप होता है, जैसे एम डॉट टू है, sata है, एम डॉट टू sata है, और अभी हम लोग का M dot two N V M E में जेन निकल गया, जैसे जेन वन हो गया, जेन टू हो गया, जेन थ्री हो गया, जेन फोर हो गया, अभी जेन फाइव भी आ गया है, ठीक है। जेन फोर अभी लेटेस्ट चल रहा है। तो ये सब चीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन अभी मैं सिर्फ SSD के बारे में बताता हूँ कि SSD ये जो टर्म है ये क्या है अच्छे से।
तो देखिए देखिए SSD या solid state drive, ठीक है। अब हम लोग का जो हार्ड डिस्क होता था उसमें क्या होता था, आप लोग को सबको पता है, वो मैकेनिकल ड्राइव था, ठीक है। अब जैसे मैं अगर आप लोग को ये फोटो दिखाऊं तो आप लोग को समझ में आएगा, एक सेकेंड। हम्म जैसे आप लोग देख सकते हो ये हम लोग का स्ट्रक्चर है हार्ड डिस्क का, ठीक है। उसमें क्या होता था, ये जो आप लोग देख सकते हो ये एक हैंड राइटर या फिर हैंड रीडर या राइटर आप लोग बोल सकते हो, ये होता था। ये क्या करता था, यहाँ डिस्क जो आप लोग देख रहे हो इसका ऊपर में ये जो यहाँ पर है या फिर यहाँ पर कहीं पर लगता था, ठीक है। और ये रीड एंड राइट करता था और ये घूमता रहता था और ये रीड एंड राइट, ये वाला जो पार्ट है ये वाला रीड एंड राइट करता था, जिसका थ्रू पूरा का पूरा जो भी हम लोग कंप्यूटर में आ, कुछ भी चलाते हैं या फिर कुछ भी स्टोर करते हैं तो वो सब जो भी प्रोग्राम्स वगैरह है वो सब होता था, ठीक है। अब इसका वजह से क्या है, क्योंकि ये तो एक मैकेनिकल स्ट्रक्चर है, इसका वजह से बहुत स्लो प्रोसेस होता था, ठीक है। मतलब फास्ट था लेकिन उस लेवल का फास्ट जितना हम लोग को अभी मिलता है HDD में उतना फास्ट ये नहीं दे पाता था, ठीक है, क्योंकि उस टाइम का सीपीयू का रिक्वायरमेंट भी उतना नहीं था तो ये चल जाता था। लेकिन अभी का जो सीपीयू है गाइस, एक सेकंड मैं इसको वापस कर दूंगा। अभी का जो सीपीयू का रिक्वायरमेंट है गाइस उस हिसाब से अगर बात करा जाए, अभी का जो सीपीयू रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर बात किया जाए गाइस, तो ये फॉर्मेट ऑफ स्टोरेज का हम लोग का नहीं चले, क्योंकि अभी हम लोग का सब कुछ बहुत फास्ट हो गया है। और ये अगर हम लोग अगर अभी यूज़ करेंगे, ये मैकेनिकल वाला जो सिस्टम अगर हम लोग यूज़ करेंगे तो ये हम लोग का सिस्टम बहुत स्लो कर देगा। भले ही आप बहुत फास्ट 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 बहुत ज़्यादा फास्ट अपना सिस्टम को बनाइए, एकदम टॉप नॉच अपना सीपीयू लीजिए, टॉप नॉच जीपीयू लीजिए, हर एक चीज़ मदरबोर्ड भी एकदम टॉप नॉच लीजिए, लेकिन फिर भी हम लोग जहाँ पर सब कुछ स्टोर करेंगे HDD में, वो ही जगह अगर इस तरीके का हम लोग का जो मैकेनिकल स्ट्रक्चर वाला है उसको अगर लेंगे तो क्या होगा, वो पूरा का पूरा बॉटलनेक करेगा, तो फिर आपका पूरा सिस्टम बहुत स्लो काम करेगा। इस चीज़ को ही ध्यान में रखते हुए SSD का निर्माण हुआ, ठीक है। अब गाइस SSD में क्या होता है, SSD में हम लोग का QLC memories होता है, ठीक है, SLC होता है, TLC होता है, QLC होता है और SLC होता है, TLC होता है और MLC होता है, ठीक है। MLC मतलब मल्टी लेवल सेल, फिर आपका SLC मतलब सिंगल लेवल सेल, TLC मतलब ट्रिपल लेवल सेल और QLC मतलब क्वाड लेवल सेल, ठीक है। ये सब चीज़ के बारे में हम लोग धीरे धीरे डिस्कस करेंगे, तो आप लोगों को टेंशन लेने का कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो गाइज ये चीज़ तो मैंने आपको बता दी क्या क्या सेल्स होता है SSD में, solid state drive में, ठीक है। इसमें बहुत सारा टर्म मैं बार बार रिपीट करूंगा ताकि आप लोग अच्छे से समझ आए, तो ये वीडियो लंबा होने वाला है तो अच्छे से समझ के देखिएगा, ठीक है। तो गाइज हम लोग का जो SSD होता है उसमें ऐसा कोई मैकेनिकल स्ट्रक्चर होता ही नहीं है, जैसा हम लोगों ने हार्ड डिस्क में बताया था। इसमें होता है NAND flash memory chips. अब NAND क्या होता है गाइज, NAND एक फॉर्म है स्टोरेज का जिसमें आप लोग जो भी data डालोगे या फिर data रिटेन करोगे वो बिना पावर के हो जाएगा, उसमें कोई इश्यूज नहीं आने वाला है। और NAND के थ्रू क्या होता है, आप लोग ज़्यादा कैपेसिटी का स्टोर स्टोरेज कर सकते हो, मतलब ज़्यादा कैपेसिटी अपना स्टोर कर सकते हो इसमें, ठीक है। और इसका क्या होता है, स्पीड भी आपका बढ़ाता है। इसके हेल्प के थ्रू आपका जो स्टोरेज का ये है, आपका ट्रांसफ़र का जो स्पीड है स्टोर का, स्टोरेज का, वो और ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, वो ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, जिसका थ्रू आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा स्टोर कर सकते हो और ज़्यादा से ज़्यादा स्पीड में आप लोग स्टोर कर सकते हो और ट्रांसफ़र कर सकते हो। अब इस चीज़ को इसीलिए इंट्रोड्यूस किया गया इसका कि ये मैकेनिकल जो स्ट्रक्चर था इस चीज़ को एकदम टोटली बंद कर देने के लिए, क्योंकि आप लोग कितना भी इसमें इन्वॉल्वमेंट कर लो, इसमें कितना भी आप लोग देखोगे, जैसे हम लोग का जो एच डी डी है सीगेट का, उसमें बैराकूडा आता है। नॉर्मली लोग बैराकूडा ही लेते हैं, जो कि seventy two hundred R M P का आ, <clears throat> रहता है। उसमें हाँ मैं जानता हूँ कि बहुत स्पीड वो देता है, अपने हिसाब से वो अच्छा खासा स्पीड देता है, अपने हिसाब से अच्छा खासा स्पीड देता है। और उसको अगर आपको और अच्छा करना है तो आप लोग फायर कूडा में आता है, फायर कूडा भी उसे थोड़ा सा अपग्रेड वर्जन है, तो वो लोग भी अपग्रेड करता है, लेकिन वो लोग अपग्रेड कर करके भी कितना करेगा, वो लोग का भी एक लिमिट पे वो लोग बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि वो लोग इतना ज़्यादा अपग्रेड नहीं कर सकता जितना SSD आप लोग को दे, क्योंकि वो at the end of the day mechanical structure पे वर्क करता है, ठीक है। तो उसी चीज़ को हटा के हम लोग ने SSD लेके आया जिसमें कोई मैकेनिकल स्ट्रक्चर नहीं है, और ये हम लोग एक चिप जैसा, जैसे कि आप लोग इस फोटो में देख सकते हो, एक चिप जैसा है जिसका अंदर हम लोग का नैंड फ्लैश मेमोरीज होता है, मेमोरी चिप होता है, जो कि हम लोग, जिसमें हम लोग का सब कुछ स्टोर होता है, data स्टोर होता है। इसमें हम लोग का data जल्दी ट्रांसफर होता है क्योंकि इसमें हम लोग बहुत ईजीली और बहुत फास्ट और बहुत सेफली हम लोग data ट्रांसफ़र और स्टोर कर सकते हैं। आप अगर मैं आप लोग को दिखाऊं तो ये चिप कैसा होता है, एक सेकंड गाइस, आप लोग देख सकते हो ये है हम लोग का नैंड मेमोरी फ्लैश चिप्स है, जिसमें आप लोग का data सब स्टोर होता है और बहुत फास्ट, बहुत सिक्योरली और बहुत फास्टली आप लोग data ट्रांसफ़र कर सकते हो, सब कुछ इसी का थ्रू, क्योंकि इसमें ही हम लोग का जो नैंड फ्लैश मेमोरी चिप्स होता है, इसमें ही आप लोग को जैसे मैंने बताया सेल्स होता है, जो कि है क्यू एल सी हो गया, फिर आपका एल एस एल सी हो गया, फिर एम एल सी हो गया, ये सब इसमें प्रेजेंट होता है। अब ये सब टर्म्स के बारे में मैं बाद में बात करूंगा तो आप लोग और अच्छे से क्लैरिफाई होगा। तो ये सब टर्म्स जितना ज़्यादा अच्छे से इस पर प्रेजेंट होंगे उतना अच्छा आपका स्पीड और बेटर होगा आपका SSD का, और, और ईजीली और, और ज़्यादा आपको स्पीड मिलेगा, ट्रांसफ़र स्पीड और ज़्यादा मिलेगा, और आपको आपका क्या बोलते हैं बूट स्पीड भी और ज़्यादा मिलेगा, और आपका जो SSD उसका स्पीड भी बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो इसी का थ्रू आप लोग का स्पीड ज़्यादा मिलता है। अब मैं आप लोग एक और चीज़ बताता हूँ गाइज कि गाइज हम लोग का जो SSD होता है वो सब में जैसे आप लोग जानते हो कि अगर हम लोग का hdd है, ठीक है, उसमें तो मैकेनिकल सब फंक्शन वगैरह है, सब कुछ चक्का घूमता है, चक्का वगैरह मतलब पॉइंटर के थ्रू सब कुछ होता है, ठीक है। तो गाइज उसके थ्रू क्या होता है, अगर मान लीजिए आपका हाथ से गलती से अगर आप लोग का hdd एक दो बार गिर गया, तो आप अगर मान लीजिए उसके अंदर कुछ आपका data इंपॉर्टेंट data स्टोर है और वो आपका हाथ से गिर गया, तो क्या होगा, data करप्ट हो सकता है, data खत्म हो सकता है, डिलीट हो सकता है, समझे।
लेकिन ये चीज़ SSD में नहीं है। SSD अगर मान लीजिए एक चिप जैसा है, आप लोग देख सकते हो पेन ड्राइव जैसा है, तो उसमें जो फॉर्म फैक्टर है वो नैंड फ्लैश मेमोरी चिप वाला फॉर्म फैक्टर है, मतलब छोटा फॉर्म फैक्टर है। उसका अंदर जो स्ट्रक्चर है और उसका अंदर जो फंक्शनिंग करता है, मतलब जो आपका data स्टोर करता है वो है, उसका अंदर होता है नैंड फ्लैश मेमोरी चिप्स, जिसके अंदर आपका सब data स्टोर होता है, ठीक है। तो अगर आ, आपका वो SSD अगर कहीं आपका हाथ से गलती से गिर जाता है, उसमें आपका स्टोर स्टोरेज है, मतलब आपका इंपॉर्टेंट data स्टोर है, तो आप लोगों को टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है, वो data कहीं नहीं उड़ेगा, वहीं का वहीं रहेगा। ये एक बहुत ही अच्छा चीज़ है हम लोग SSD के साथ, जो कि एक और सिक्योरनेस आप लोग का स्टोरेज में बढ़ा देता है, जो कि हम लोग का HDD में नहीं था, वो हम लोग का SSD में लेके आया गया है, समझे। तो इसीलिए SSD को हम लोग रिकमेंड करते हैं, क्योंकि वो बहुत सेफ भी है और बहुत अच्छा भी है। और प्राइसिंग के हिसाब से भी अगर बात करें तो भाई अभी SSD आप लोग को पता है बहुत डिसेंट प्राइस पे आ रहा है, कोई बहुत ज़्यादा हाई प्राइसिंग पे नहीं आ रहा, और ज़्यादातर सभी लोग अभी SSD यूज़ करते हैं हर एक बिल्ड में। अगर आप तीस हज़ार का बिल्ड भी बना रहे हो या फिर आप दस हज़ार का बिल्ड भी बना रहे हो, कितना ही बिल्ड बना रहे हो, आप लोग को रिकमेंडेड है कि हमेशा SSD तो ले ही लें, हार्ड डिस्क भले ही बाद में ले लें, लेकिन SSD ज़रूर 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 लेंगे, ले लें, ठीक है। अब SSD में मैं एक और चीज़ बात बात कर दूँ, आप लोग का SSD में सिर्फ और सिर्फ हम लोग का नैंड फ्लैश नहीं होता है, नैंड फ्लैश मेमोरी चिप्स तो होता ही है, प्लस उसके साथ डी रैम भी होता है, ठीक है। अब डी रैम क्या होता है बता रहा है गाइस, डी रैम हम लोग का जो SSD में होता है वो दो तरीका का होता है। एक होता है SSD जो D RAM less SSD होता है, लेकिन उसमें जो डी रैम होता है वो नैंड फ्लैश चिप, जैसे आप लोग ये चिप्स देख सकते हो, देख रहे हो ना, ये चिप्स के अंदर के अंदर में ही ये चीज़ प्रेजेंट हो, जैसे नैंड फ्लैश ये मेमोरी चिप है। अब ये चिप क्या करेगा, इसका अंदर आपका स्टोरेज भी होगा data वगैरह, और इसका अंदर आपका डी रैम भी रहेगा, समझे। आप डी रैम क्या है वो भी धीरे धीरे सब बताऊंगा, सब पता चलेगा आप लोग को। और बहुत सारा ऐसा जो SSD होता है, जो महंगा SSD होता है, अच्छा क्वालिटी का SSD होता है, उसमें क्या होता है, डी रैम का एक अलग से आप लोग को इस तरीके का चिप मिलेगा जो अलग से प्रेजेंट होगा चिप, जिसमें सिर्फ आपका डी रैम के लिए वो चिप होगा। और एक कंट्रोलर भी आप लोग का रहता है हम लोग का SSD में, समझे। तो नैंड मेमोरी फ्लैश चिप तो हम लोग का रहता है, नैंड रहता है, ठीक है। उसके बाद हम लोग का एक डी रैम रहता है और कंट्रोलर रहता है। ये तीनों चीज़ हम लोग का SSD में प्रेजेंट होता है। और बहुत सारा SSD ऐसा होता है जिसमें आप लोग को नैंड दिखेगा, कंट्रोलर दिखेगा और डी रैम नैंड फ्लैश के अंदर ही प्रेजेंट होता है। समझ में आ गया आप लोग को ये चीज़? तो गाइज ये तो <clears throat> दो स्ट्रक्चर था SSD का, ठीक है। अब SSD कैसे तरीके का होता है आप लोगों को पता है, एक हम लोग का sata होता है, एम डॉट टू sata होता है, एक NVMe होता है। अब जो NVMe होता है वही ज़्यादातर ट्रेंड में चलता है, ठीक है। तो NVMe आप लोग देख सकते हो इस तरीका का होता है। इसमें आप लोग का जेन टू, जेन थ्री, जेन फोर हम लोग का आता है। अभी जेन फाइव भी आ गया है, अभी जेन फोर ज़्यादातर लोग ले रहे हैं, ठीक है, क्योंकि जेन फाइव आया है उतना नहीं मिलता है गाइज। तो गाइज ये तो रहा थोड़ा सा मैंने SSD के बारे में आप लोगों को ब्रीफ में थोड़ा सा बताया। अब मैं आप लोगों को थोड़ा बताता हूँ कि किस तरीका से SSD वर्क करता है, किस तरीका से SSD ज़्यादा फास्ट है और क्यों हार्ड डिस्क से ज़्यादा SSD फास्ट है। थोड़ा सा और डिटेल में हम लोग बात करते हैं, ठीक है। अब देखिए हम लोग जो data स्टोर करते हैं, ठीक है, उससे पहले अच्छा अच्छा मुझे याद आया, उससे पहले मैं आप लोग को एक चीज़ बता दूँ। आप लोग हमेशा से बनाते होंगे मन में कि भाई हम लोग तो प्राइमरी डिवाइस में SSD ले लेते हैं और सेकेंडरी डिवाइस में हम लोग hdd ले लेते हैं। एक चीज़ याद रखिएगा, ना प्राइमरी ना सेकेंडरी, आपका जो भी स्टोरेज सोल्यूशंस है, जैसे कि हम लोग का SSD हो गया या फिर हम लोग का हार्ड डिस्क हो गया, ये दोनों प्राइमरी है ही नहीं, ये दोनों सेकेंडरी है। जो हम लोग का कंप्यूटर का, जो कंप्यूटर जिसको मानता है, कंप्यूटर का अगर हिसाब से देखा जाए तो प्राइमरी उसका स्टोरेज डिवाइस है वो होता है उसका रैम। यस गाइज, रैम हम लोग का स्टोरेज डिवाइस प्राइमरी होता है, क्योंकि हम लोग का जो सीपीयू होता है उससे जो बैंडविड्थ उसको चाहिए होता है, उसको जो फ्रीक्वेंसी चाहिए होता है उससे मैचअप करने के लिए वो बहुत ज़्यादा उसको चाहिए होता है। इसीलिए हम लोग देखते होगे आप लोग सीपीयू एकदम रैम का सामने रहता है, ठीक है, सॉरी रैम एकदम सीपीयू का सामने रहता है, और जो भी सीपीयू से जो भी data निकलता है वो सबसे पहले रैम में जाता है, ठीक है। उसके बाद वो आ, क्या बोलते हैं हम लोग SSD हो गया, स्टोरेज डिवाइस हो गया, उसमें सब फ्लो होता है। data फ्लो वगैरह के बारे में भी मैं एक वीडियो जल्दी लाऊंगा इसी सीरीज में, तो देखिएगा ज़रूर। तो रैम में हम लोग का data इसीलिए सब कुछ स्टोर होता है सीपीयू का, क्योंकि गाइज हम लोग का रैम का जो मेगा हर्ट्स है वो बहुत ज़्यादा होता है, बहुत ही ज़्यादा होता है। आप लोगों को जैसे पता है अभी जो हम लोग का डी डी आर फाइव आया है उसमें हम लोग को five thousand six thousand mega hertz का रैम मिलता है। हम लोग का डी डी आर फोर में three thousand three thirty two thousand का मेगा हर्ट्स का हम लोग का रैम मिला, तो बहुत फास्ट इसीलिए रैम को बनाया जाता है क्योंकि वो सीपीयू से डायरेक्ट कनेक्ट होता है, समझे। तो वो हम लोग का प्राइमरी डिवाइस हो गया। अब वो वॉलेटाइल मेमोरी होता है। वॉलेटाइल मेमोरी ये होता है गाइज कि जैसे हम लोग मदरबोर्ड ऑन किए, ठीक है, आप जैसे पीसी ऑन हुआ, पीसी ऑन होते ही रैम का काम स्टार्ट हो गया, तो उसमें हम लोग का जो भी डिवाइस में जो भी स्टोरेज वगैरह करना है, जो भी data वाटा डालना है वो उसमें चला गया, ठीक है। और जैसे ही हम लोग का मदरबोर्ड बंद हुआ, मतलब कंप्यूटर बंद हुआ, तो उसमें सब data उड़ गया। मतलब वो टेम्परेरी बेसिस पे data को स्टोर करता है अपने पास रैम, समझे। और SSD हो गया, हार्ड डिस्क हो गया, क्या परमानेंट बेसिस पे स्टोर करता है। इसके इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि जब आपका कंप्यूटर बंद हुआ कब खुला, आपने अगर SSD और हार्ड डिस्क पे कोई चीज़ data डाला है तो वो परमानेंटली तब तक रहेगा जब तक आप उसको डिलीट नहीं कर दो। लेकिन रैम में अगर कुछ जाता है तो क्या होगा, वो चीज़ जैसे ही कंप्यूटर बंद होगा तो वो अपने आप रैम अपने आप उसको उड़ा देता है। वो बहुत फास्ट काम करता है, बहुत फास्ट फ्रीक्वेंसी वो होता है रैम में, इसीलिए वो चीज़ हुआ होता है। अब रैम को इसीलिए इतना फास्ट बनाया जाता है कि वो डायरेक्टली कनेक्ट होता है सीपीयू के साथ। अब इस फंक्शन को कैसे यूज होता है मैं आप लोगों को एक बार अच्छे से समझा देता हूँ। <clears throat> देखिए हम लोग का जो सीपीयू है, जैसे मान लीजिए मैंने सीपीयू मैंने प्रीमियर प्रो खोला, ठीक है। अब प्रीमियर प्रो खोलने के बाद मैं कुछ एडिटिंग कर रहा हूँ जहाँ पर सीपीयू का मेरा काम है। अब वो सीपीयू क्या करेगा, वो काम करेगा। अब सीपीयू जब कुछ भी काम कर रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल मान लीजिए अगर कुछ मैंने सीपीयू को टास्क दे दिया कि तुमको ये इफेक्ट बनाना, आफ्टर इफेक्ट्स का काम है, ठीक है। आफ्टर इफेक्ट्स में कोई एक पार्टिकल्स का इफेक्ट बनाना है, तो चलिए वो इफेक्ट तो उसने बना दिया, ठीक है, लेकिन वो इफेक्ट को जब मैं प्रीव्यू करूंगा तो इफेक्ट को प्रीव्यू करने के लिए कुछ तो data उसको स्टोर करना है, तो वो स्टोर फटाफट स्टोर कहाँ पर करेगा, क्योंकि उस टाइम तो फास्ट data चाहिए, फास्ट हम लोग को स्टोरेज चाहिए, तो उसके लिए वो कहाँ पर जाएगा, रैम के पास जाएगा, क्योंकि बहुत फास्ट होता है। तो रैम को बोला कि भाई तू थोड़ा देर के लिए इसको रख क्योंकि मुझे प्रीव्यू करना है। तो रैम थोड़ा देर के लिए उसको रखता है अपने पास, ताकि एक बार हो गया सब कुछ, मतलब क्या बोल रहे हैं, एडिटिंग एडिटिंग हो गया, और हमको जब जब प्रीव्यू के लिए लगेगा तो रैम अपना जो भी उसमें data स्टोर किया गया है, सॉरी जो सीपीयू जो भी data रैम में स्टोर किया है वो थोड़ा थोड़ा निकाल के हम हमको देगा, क्योंकि हमको देखना है, समझे, हमको देखना है, तो वो थोड़ा थोड़ा निकाल के हमको दे देगा, रैम में से निकाल के हम लोग को दे देगा कि देखो यहाँ पर आप लोग को जो भी देखना है आप लोग देख सकते हो। तो उस पे, उस सिनेरियो पे रैम हम लोग का काम कर रहा है, ठीक है। अच्छा गाइस, ये वीडियो बहुत लंबा है इसलिए मैं थोड़ा थोड़ा वो समझ रहे होंगे, मैं थोड़ा सा कट कट के बात कर रहा हूँ, बट आप लोग कोप अप कर लेना। पहला वीडियो है, धीरे धीरे हम लोग इस सीरीज को भी थोड़ा सा क्या है, क्योंकि मैंने पहली बार पहली बार मैं बहुत लंबा वीडियो बना रहा हूँ ना, इसीलिए तो आप लोग समझ लेना। कोई भी कंफ्यूजन होगा तो कोई बात नहीं, कमेंट वगैरह कर देना, मैं क्लैरिफाई तो ज़रूर कर दूंगा, आप लोग उसका टेंशन तो लो ही मत, ठीक है। हाँ तो गाइज ये चीज़ था, एक बार अगर अच्छे समझिए तो समझे, नहीं समझ होगा तो कमेंट सेक्शन में बता देना, मैं आप लोगों को क्लियर कर दूंगा। तो ये काम था रैम का स्टोरेज रखने का, वॉलेटाइल मेमोरी है जो कि मतलब होता है टेम्परेरी मेमोरी स्टोर करता है, ठीक है। अब हम लोग SSD और हार्ड डिस्क क्या हो गया, नॉन वॉलेटाइल मेमोरी, जिसमें हम लोग का परमानेंटली वो चीज़ स्टोर होता है। तो जब जब ज़रूरत होता है तब तब सीपीयू लेता है और उसके बाद लेने के बाद वापस उसको दे देता है, तो अपने पास रख लेता है, समझे। तो अब गाइस बताता हूँ आप लोग को, जब मैंने भी बताया कि हार्ड डिस्क और SSD में जो data स्टोर होता है उसमें जो फंक्शनिंग वगैरह होता है वो किस तरीके से होता है और आ, किस तरीके से SSD ज़्यादा बेटर है हम लोग हार्ड डिस्क से, ठीक है। अब देखिए हम लोग जो data स्टोर करते हैं उसका तीन तरीके का data होता है। एक होता है सिक्वेंशियल data. सिक्वेंशियल data वो data होता है गाइस जो कि हम लोग का मेन data होता है। जैसे मान लीजिए अगर मैंने कोई पाँच जीबी का मूवी है या फिर पाँच जीबी का या फिर पचास जीबी का कोई गेम है, ठीक है, उसको अगर स्टोर करना है तो वो पचास जीबी का जो गेम का फाइल है वो मेरा सिक्वेंशियल data हो गया, वो मैंने SSD में लेके डाल दिया या फिर हार्ड डिस्क में लेके डाल दिया, ठीक है, तो वो मेरा सिक्वेंशियल data हो गया। अब उसके साथ उसके साथ उसका बहुत सारा ऐसा भी फाइल्स होता है जो कि बैकग्राउंड में रन करता है, ठीक है। अब वो चीज़ क्या हो गया हम लोग का, वो हो गया हम लोग का कितना 512 केबी का हो गया, या फिर हम लोग का 300 केबी का, या फिर 500 केबी का, 600 केबी का, वो सब फाइल्स होता है, तो वो सेकेंडरी फाइल्स हो गया हम लोग का, समझे।
तो वो सब फाइल्स क्या होता है गाइज, <clears throat> मतलब देखिए वो सब फाइल्स हो गया। एक हम लोग का सबसे पहले सीक्वेंशियल फाइल, सेकेंडरी फाइल्स जो हम लोग को बताया केबी में होता है, 500 केबी, 600 केबी, ऐसा टाइप का। और उससे भी छोटा-छोटा एक तो होता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट फाइल्स होता है हम लोग का कंप्यूटर के लिए, जो कि हम लोग का ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ आता है ये सब फाइल्स। जब भी आप जिस, अ, अ, स्टोरेज डिवाइस में, जैसे SSD हो गया, फिर हार्ड डिस्क हो गया, जिसमें भी अपना विंडोज़ इंस्टॉल करोगे उसके साथ ये चीज़ भी ज़रूर आता है, जो कि बहुत छोटा-छोटा फाइल्स होता है, जो कि 4 के बी का या फिर 3 के बी का, 2 के बी का ऐसा फाइल्स होता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है हम लोग का कंप्यूटर को रन करने के लिए, हम लोग का ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए, समझे। तो ये चीज़ को ना बहुत छोटा-छोटा होता है, ये चीज़ को बहुत लोग निगलेक्ट, निगलेक्ट कर देते हैं, जो कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब ये तीनों का मेरे को बताने का आप लोग को मकसद क्या था कि देखिए मैं आप लोग को हार्ड डिस्क का मतलब से समझाता हूँ। जैसे ये हार्ड डिस्क हो गया, ठीक है। अब ये तीनों data मान लीजिए ये पूरा का पूरा हार्ड डिस्क पे प्रेजेंट हो गया। अब क्या होगा, ये तीनों data को तो रन करना है, क्योंकि ये तीनों data रन नहीं करेगा तो मेरा सिस्टम चल, चलेगा नहीं, ठीक है। अब मैं आपको एक एग्जांपल समझाता हूँ। मान लीजिए मेरा कंप्यूटर में मैंने विंडोज़ 11 डाला जो कि हुआ <clears throat> पाँच जी बी का, ठीक है। तो पाँच जी बी का हुआ विंडोज़ 11 हुआ। अब पाँच जी बी का विंडोज़ 11 में से पाँच सौ, पाँच सौ करके मेरा सेकेंडरी data पाँच सौ बारह के बी का आसपास का हुआ, ठीक है। पाँच जी बी का जो मेरा विंडोज़ 11 हुआ, सॉरी हाँ पाँच जी बी का जो मेरा विंडोज़ 11 हुआ वो मेरा मेन data हो गया, वो मेरा मैंने डाल दिया। तो वो क्या करेगा, ये वाला जो इसका क्या बोला पॉइंटर है, वो पूरा का पूरा ये आगे का हिस्सा है, जो पूरा एकदम विजिबल हिस्सा है, इजीली कवरेबल हिस्सा है, यहाँ पर रहेगा। तो यहाँ पर वो आराम से अपना पाँच जी बी का data को रीड कर रहा है, ठीक है, ये अपना पूरा रीड कर रहा है। और वो जो मेरा सेकेंडरी data है, वो जो 500 के बी का, 600 के बी का जो data है, वो मेरा सेकेंडरी data है। वो सेकेंडरी data ये 5 के बी का नीचे में रहेगा, क्योंकि ये तो जो सबसे हाईएस्ट जी बी है वो ऊपर में रहेगा और जो सबसे थोड़ा सा लो जी बी है थोड़ा सा नीचे में रहेगा, ठीक है। तो वो जो मेरा 512 जी बी का आसपास का data है वो नीचे में रहेगा, मतलब इस साइड में रह सकता है या फिर इधर में रह सकता है, ठीक है, इधर उधर में रहेगा। तो इस जगह पे क्या होगा कि जैसे मान लीजिए अगर मेरा जो पॉइंटर है अगर यहाँ पर है और यहाँ पर से सब data को रीड कर रहा है, सब पाँच पाँच जी बी का data को रीड कर रहा है, तो यहाँ से इस जगह पे आने में उसको थोड़ा सा टाइम लगने वाला है। तो ऑब्वियसली अगर यहाँ पर आने में उसको टाइम लगेगा तो उसका जो मेन स्पीड है वो यहाँ पर सबसे ज़्यादा है। मान लीजिए जैसे मान लीजिए जो हार्ड डिस्क मैंने बताया 220 एम बी पी एस का स्पीड दे रहा है, तो इस जगह पे 200 एम बी पी एस का स्पीड दे रहा है इस जगह पे, ठीक है। अब इस जगह पे अगर 200 एम बी पी एस का स्पीड दे रहा है तो यहाँ तक आते आते वो 200 एम बी पी एस का कमते कमते वो 200 एम बी पी एस 100 तक कर देगा। तो गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मेरा को जो मेरा 500 के बी सेकेंडरी फाइल्स है वो तो कम हो गया, और जो मैंने अभी बताया आप लोग को फोर के बी टू के बी का जो फाइल है जो हम लोग का विंडोज़ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, वो जो फाइल है गाइस वो फाइल तो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अगर इंपॉर्टेंट फाइल को चलाने के लिए तो बहुत अच्छे से इसको स्पीड देना पड़ेगा, क्योंकि अच्छे से स्पीड नहीं दोगे, इंपॉर्टेंट फाइल अच्छे से नहीं चलेगा, तो उसका इशू क्या होगा, उसका इशू ये होगा कि गाइस आप लोग का सिस्टम लैग करेगा, स्लो चलेगा। तो अब वो जो फाइल होता है वो बहुत नीचे, क्योंकि सबसे छोटा छोटा फाइल होता है वो बहुत नीचे होगा इस किनारे पे, मतलब इधर पे वो डेटा स्टोर होगा इस जगह पे, समझे। अब आप लोग खुद सोचो, ये जो पॉइंटर है वो यहाँ पर पहले था दो सौ बीस के बी, सॉरी दो सौ बीस एम बी पी एस का स्पीड दे रहा था। अब यहाँ पर आते आते वो दो सौ बीस एम बी पी एस से एक सौ, एक सौ एम बी पी एस का आसपास का आ गया, ठीक है। अब यहाँ से इस जगह आते आते वो एक सौ एम बी पी एस से कितना आ जाएगा, दस, पाँच, पंद्रह ऐसा एम बी पी एस पे आ जाएगा। तो आप लोग सोचिए यहाँ पर कितना कम स्पीड दे रहा है, मतलब ऊपर से आने में भी उसको कितना घूम घूम के घूम घूम के कितना टाइम लग रहा है उसको यहाँ पर आने में। तो इससे क्या हो रहा है, आपका सिस्टम स्लो होगा, सिस्टम लैग करेगा, क्योंकि आप लोग यहाँ पर आने में ही बहुत टाइम लग जा रहा है। चार के बी और तीन के बी को स्पीड दे रहा ही बहुत कम, क्योंकि उसको आने में ही बहुत टाइम लग जा रहा है। अब इसी चीज़ को ठीक करने के लिए हम लोग का SSD, अब SSD में हम लोग का जो ये नैंड फ्लैश ड्राइव्स है, इसमें ऐसा कुछ सिस्टम ही नहीं है, मतलब पॉइंटर जैसा। तो आप लोग को जब, आप लोग जब कोई विंडोज़ इसमें डालोगे तो क्या होगा, वो भले ही पाँच जी बी का जो विंडोज़ का फाइल है उसमें, या फिर वो जो पाँच सौ के बी का फाइल है, या फिर छः सौ के बी का फाइल है, या फिर हम लोग का जो आ, सबसे इंपॉर्टेंट फाइल है, जो थोड़ा छोटा छोटा फाइल है जो चार के बी तीन के बी का है, वो अगर आप सब कुछ इसमें डालोगे तो वो भी इसको वो मतलब तो वो उसको भी SSD अच्छा खासा स्पीड देगा। हाँ, उतना तो नहीं देगा जितना आप लोग का सबसे बड़ा बड़ा फाइल को देगा, लेकिन जितना दस पंद्रह से तो बहुत ही अच्छा देगा। मैं आप लोग को अभी data पे दिखाऊंगा जिससे आप लोगों को समझ में आ जाएगा कितना अच्छा आप लोग को स्पीड प्रोवाइड करता है S S D as compare to H D D. मैं आप लोग अभी दिखाता हूँ, जैसे आप लोग देख सकते हो। हाँ, ये वाला आप नंबर्स देख सकते हो, जैसे कि हम लोग का HDD क्या किया है एक सौ दो, जैसे कि आप लोग देख सकते हो हम लोग का HDD क्या किया है, एक सौ दो यहाँ पर रीड का स्पीड है और नाइन्टी सिक्स यहाँ पर राइट का स्पीड है, ठीक है। सिक्वेंशियल data का आप लोग देख सकते हो। हम लोग का जो सेकेंडरी data या फिर सेकेंडरी data मतलब पाँच सौ बारह के बी के आसपास का जो data है उसका आप लोग देख सकते हो, इतना ही एक सौ एक नाइन्टी सिक्स ऐसे के आसपास ही है। चलिए ठीक है। और जो मैंने अभी आपको बताया फोर के data, जैसे फोर के बी, फोर के बी का जो data वगैरह उसको देखिए कितना दे रहा है, एक दो, मतलब एक सौ से कहाँ आ गया, एक दो zero zero point seven three three इतना दे रहा है। वहीं अगर हम लोग SSD में देखें तो SSD का आप लोग देख सकते हो, one T B S S D का हम लोग का सिक्वेंशियल में दे रहा है five hundred M B P S, और हम लोग का फोर के में देखिए कितना दे रहा है, थ्री हंड्रेड मतलब फोर हंड्रेड का आसपास एम बी पी एस। तो आप लोग सोचिए अगर इतना ज़्यादा दे रहा है हम लोग को फोर के में, छोटा छोटा फोर फोर के बी का हम लोग का जो फाइल है उसमें, तो ऑब्वियसली गाइस हम लोग का सिस्टम फास्ट चलेगा, आराम से एकदम स्मूथ चलेगा। तो इसीलिए तो SSD को इंट्रोड्यूस किया ताकि सब चीज़ को फास्ट फास्ट मिले और आराम से सब कुछ स्मूथली चले। तो ये चीज़ आई होप आप लोग को एक सेकंड, तो ये चीज़ आई होप आप लोग को समझ में आया होगा कि किस तरीका से SSD वर्क करता है और क्यों SSD का ज़रूरत है। क्योंकि हम लोग का सिस्टम में जो भी आप लोग फाइल डालते हो ना, वो फाइल में ही तीन तरीके का फाइल्स होता है। मेन फाइल तो है सिक्वेंशियल फाइल, फिर सेकेंडरी फाइल 500 के बी का आसपास का जो रहता है, फिर हम लोग का जो एकदम छोटा छोटा फाइल लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट फाइल है, फोर के बी थ्री के बी का जो फाइल है, उसको निगलेक्ट करता है हम लोग का एच डी डी। लेकिन SSD वो चीज़ नहीं करता। SSD आप लोगों ने अभी खुद देखा कि कितना फास्ट स्पीड उसको भी वो प्रोवाइड कर रहा है। वो किस लिए? क्योंकि नैंड फ्लैश मेमोरी चिप्स उसमें प्रेजेंट है। जो कि मैंने आपको बताया कि उसमें कोई मैकेनिकल स्ट्रक्चर नहीं है, उसका वजह से क्या है, वो थॉरली सबको देखता है और सबको अच्छे से स्पीड प्रोवाइड कर सकता है। तो इस चीज़ के लिए SSD को लेके गया, लेके आया गया है। और हम लोग का जहाँ HDD में नॉर्मली स्पीड हम लोग को एक सौ एम, एक सौ M B P S, दो सौ M B P S, दो सौ बीस M B P S max दे रहा है, हम लोग को देखते हैं SSD में आज का डेट पे आप लोग को देख सकते हो चौदह चौदह, एक सेकंड, हाँ आप लोग देखते हो तो आज का डेट पे जो SSD हम लोग का है वो two thousand five hundred ninety one M B P S का स्पीड दे रहा है गाइस। कहाँ एक सौ दो सौ आपको एम बी पी एस, कहाँ two thousand five hundred ninety five M B P S का स्पीड। जेन फोर जेन फाइव, अभी तो आप लोग देखो जेन सिक्स जेन फाइव तो आने वाला है, कितना ज़्यादा स्पीड अभी बढ़ने वाला है यही चीज़ को देखिए। तो आप लोग सोचिए किस लेवल का स्पीड इंक्रीज होने वाला है SSD के साथ। इसीलिए हम लोग का SSD, क्योंकि अभी उस लेवल का हम लोग का सीपीयू आ रहा है ना, क्योंकि अभी हम लोग का पी कोड्स इंट्रोड्यूस हो गया इंटेल में, ई कोड्स आ गया, हम लोग एएमडी भी अब कुछ अच्छा खासा लाने वाला है, एएमडी भी आएगा अभी फिर अच्छा खासा लेके। हम लोग का कितना सारा, मतलब आप लोग देखो ना, सोलह कोड्स बत्तीस थ्रेड का प्रोसेसर आ रहा है, कितना बड़ा बड़ा प्रोसेसर आ रहा है। तो आप लोग को क्या लग रहा है इतना बड़ा बड़ा प्रोसेसर को कोप अप करने के लिए सौ दो सौ एम बी पी एस का स्पीड चलेगा? नहीं, इसके लिए आपको बड़ा बड़ा दो दो तीन तीन हज़ार एम बी पी एस का स्पीड आप लोगों को देना पड़ेगा। वो डेट दूर नहीं है गाइस, जब रैम को, मतलब आप लोग अभी देखो ना, दो दो तीन तीन हज़ार का तो एम बी पी एस का आपको SSD का स्पीड दे रहा है। रैम डी डी आर फोर हम लोग को तीन हज़ार बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज का स्पीड दे रहा है, मतलब एक तरह का रैम को टक्कर दे रहा है ये लोग SSD तो। इस तरीके का डेवलपमेंट हो रहा है SSD में। तो इसीलिए आप लोग को SSD लेना बहुत ज़रूरी है। अगर आप लोग को समझ में आ गया होगा आई होप कि SSD क्या है, SSD का क्या ज़रूरत है और SSD लेना क्यों ज़रूरत है। एक बार मैं थोड़ा सा ब्रीफ में सब बता रहा हूँ। SSD ये solid state drive होता है। हम लोग का जो HDD होता है उसका ये अल्टरनेटिव है, हायर अल्टरनेटिव है ये ऐसे हम लोग का S D D, sorry SSD, ठीक है। इसका जो स्पीड हम लोग को देता है वो हम लोग को 2000 3000 एमबीपीएस का स्पीड हम लोग को देता है। डिपेंड करता है कौन सा मॉडल लेते हो। फाइव हंड्रेड एमबीपीएस से स्टार्ट होता है, डिपेंड करता है कौन सा मॉडल लेते हो, वैसे इंक्रीज होते रहता है। sata आता है, एम डॉट टू sata आता है, एम डॉट टू आता है, M dot two N V M E आता है, एन वी एम ई में gen one, gen two, gen three, gen four आता है, अभी जेन फाइव भी आने लगा है, ठीक है। बहुत सारा अलग अलग सबका मॉडल है।
SSD में होता है NAND flash memory chips, D RAM होता है उसमें और कंट्रोलर होता है। बहुत सारे SSD में जो अच्छा खासा SSD उसमें डी रैम का अलग से चिप होता है, बहुत सारे SSD में D RAM NAND flash memory chips में ही प्रेजेंट होता है और कंट्रोलर उसमें रहता है, ठीक है। और किस तरीके से वर्क करता है वो मैंने आपको समझा दिया। और तीन तरह का हम लोग का फाइल का स्टोरेज का टाइप्स होता है, जैसे हम लोग का सिक्वेंशियल फाइल जो हम लोग का मेन फाइल है उसका अंदर होता है, सेकेंडरी फाइल जो कि 500 600 के बी का आसपास का फाइल होता है, और उसका भी एकदम छोटा छोटा फाइल होता है जो कि फोर के बी थ्री के बी का आसपास का होता है, लेकिन वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वही हार्ड डिस्क उसको निगलेक्ट करता है लेकिन SSD नहीं करता है, और उसी को बहुत अच्छा स्पीड देता है। जैसे मैंने आप लोग को भी दिखाया, उसका वजह से क्या होता है, हम लोग का पूरा सिस्टम अच्छा खासा वर्क करता है। इससे क्या होता है गाइस, इतना स्पीड हो जाता है सिस्टम कि अगर आप लोग कोई ऐसा सिस्टम में अपना SSD लगाया जिस सिस्टम में उतना अच्छा कॉन्फ़िगरेशन नहीं है, फिर भी SSD अगर है उसमें ना, तो वो सिस्टम भी आपको एकदम नया जैसा लगेगा। उसको लगेगा भाई क्या मस्त स्पीड चला रहा है, मतलब क्या मस्त स्पीड हो गया मेरा सिस्टम, इसी सब कारण का वजह से गाइज। तो और गाइस SSD क्या होता है, SSD का लाइफ टाइम हम लोग का HDD से भी बहुत ज़्यादा होता है। जैसे कि एग्जांपल से बात करूँ तो अगर कोई एक HDD है जो कि 3000 घंटा तक चल सकता है, 3000 लाख घंटा तक चल सकता है, वहीं हम लोग का SSD 20,000 मिलियन घंटा तक चल सकता है। ऐसा भी है गाइस, सच में लिटरली हम लोग का SSD का लाइफ स्पैन भी बहुत ज़्यादा होता है। इससे क्या होता है, आप लोग का data का सिक्योरनेस और बढ़ जाता है, आपका data का लाइफ टाइम भी बहुत और बढ़ जाता है कि आप आराम से अपने data लंबा टाइम तक चला सकते हो। इससे फ़ायदा बहुत लोग को ऐसा, बहुत फ़ायदा ऐसा लोग को होता है जो लोग अपना चाहते हैं data स्टोर करके रखें, जैसे कंटेंट क्रिएटर, जैसे हम लोग हम लोग जो वीडियोस बनाते हैं, हम लोग चाहते हैं कि वीडियोस का फाइल या फिर जो इफेक्ट्स वगैरह हम लोग वीडियोस में डालते हैं वो हम लोग के पास हमेशा रहे। तो अगर हम लोग SSD में उसको स्टोर करते हैं तो भाई उसके लिए हम लोग का टेंशन नहीं रहता, वो लाइफ तक हम लाइफ टाइम तक हम लोग का बना रहता है, बहुत टाइम तक हम लोग का रहता है, तो कोई इशू नहीं रहता। ऐसा जाने का डर नहीं रहता। अगर HDD में डालें तो उसमें जाने का डर रहता है, लेकिन SSD में ऐसा कोई डर नहीं रहता, बहुत लॉन्ग टाइम तक नहीं रहता। तो ये एक हम लोग का फ़ायदा है एस SSD का। और गाइस हम लोग का जो SSD होता है उसका जो हम लोग का ये होता है, क्या बोलते हैं आपका, हाँ, उसका जो पावर रिक्वायरमेंट होता है वो भी बहुत लेस होता है। जब आप लोग हम लोग SSD को एकदम कुछ चलाओगे ना, लाइक एकदम आइडल कंडीशन पर रहेगा, तो वो सिर्फ और सिर्फ पॉइंट ज़ीरो फाइव what सिर्फ खींचता है, उससे ज़्यादा आपका पावर भी नहीं खींचता। और जब वो चलेगा तब भी पाँच या छः का आसपास वॉट्स ही लेता है, ज़्यादा आपका वॉट्स भी नहीं लेता। तो बहुत सही है और एकदम साइलेंट रहता है, क्योंकि भाई कोई मैकेनिकल स्ट्रक्चर नहीं है तो भाई आवाज़ आने का तो कोई सवाल ही नहीं है। तो एकदम साइलेंट, एकदम स्मूथली चलता है, कोई एक परसेंट भी उसमें आवाज़ नहीं रहता, तो बहुत सही रहता है। जब आप कंप्यूटर चलाओगे तो देखिएगा ना, हार्ड डिस्क आप जब देखोगे तो उसमें वाइब्रेट करता है, लेकिन SSD ऐसा कुछ नहीं करता, एकदम शांत रहता है। तो ये भी एक फ़ायदा है आपका SSD का। और उसका चक्कर में अगर उसका बदली अगर हम लोग HDD का बात करें तो वो तो भाई आप लोग अगर आइडल पे रखोगे तो आइडल पे भी वो कम से कम नौ वॉट्स तक आराम से खींचेगा, और जब चलता है तब तो भाई बारह पंद्रह वॉट तो खींचता ही खींचता है।
तो ये एक हम लोग का एच डी डी का एक और इशू था, जिसको बदल के SSD लेके आया, जिसमें भाई वोल्टेज का भी इशू कम है, मतलब वॉट्स का भी इशू कम है। इससे क्या होगा कि आपका वॉट कम लेता है तो उससे आपका पावर कंजम्पशन भी अच्छा होगा और आपका बिजली भी कम लेगा, आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल भी कम आएगा। तो भाई फ़ायदा ही फ़ायदा है। और यहाँ पे HDD में आप लोग का मैकेनिकल स्ट्रक्चर और फ्रिक्शन वाला होता है, तो भाई ऑब्वियसली हीट भी ज़्यादा प्रोड्यूस होता है। वही चीज़ हम लोग का एस डी में उतना SSD में नहीं, क्योंकि नैंड flash memory चिप है, तो भाई हीट भी होता है, लेकिन उस, उस लेवल का हीट नहीं होता जिस लेवल का HDD में होता है। तो भाई ये चीज़ और एक फ़ायदा है हम लोग का S D S S D में, ये भी एक फ़ायदा है। ऐसे बहुत सारा फ़ायदा है SSD का गाइस, जैसे आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब हम लोग जो नेक्स्ट वीडियो उसमें बात करेंगे कि भाई कौन कौन सा कौन कौन सा टाइप्स होता है SSD का, कितना सारा टाइप है। एम डॉट टू में, N V M E gen one में क्या फ़ायदा है, जेन टू में क्या था, जेन थ्री में क्या है, जेन फोर में क्या है, कितना सारा स्पीड को इंक्रीज़ किया, कैसे कैसे स्पीड इंक्रीज हुआ, क्यू एल सी क्या है, टी एल सी क्या है जो मैंने बताया, डी रैम क्या है, हर एक चीज़ के बारे में मैं क्लियर करूँगा उस वीडियो में। गाइस एक और चीज़ के बारे में बात करना चाहता हूँ, SSD का फॉर्म फैक्टर भी गाइस बहुत छोटा, जैसे आप लोग देख सकते हो तो कितना छोटा है, वो एक चिप जैसा है, एक मेमोरी चिप जैसा है। तो बहुत लोग ऐसा होता है जो कॉम्पैक्ट साइज pc build करना चाहते हैं, वो लोग के लिए ये चीज़ बहुत सही है। वो लोग को ज़्यादा कोई बड़ा अगर जगह नहीं है, छोटा जगह है, तो वहाँ पर भी वो लोग अपना आराम से अपना pc build, हम लोग का mini A T X P C build कर सकते हैं, उसमें वो ये सब SSD ले सकते हैं, N V M E M dot two S S D लगा सकते हैं। ये भी एक फ़ायदा होता है। अगर आपका पैसा नहीं है, 2.5 का हम लोग का sata SSD आता है, वो भी उसका भी बहुत छोटा चिप आता है, मतलब इतना बड़ा उसका बार होगा, तो भाई वो भी बहुत छोटा है, तो उसमें भी कोई इशू नहीं है, वो भी आराम से लग जाएगा। तो भाई स्पेस का भी तो कोई इशू नहीं है, मतलब हर जगह से देखिए तो बहुत फ़ायदा है SSD में। I hope आप लोग को सब कुछ अच्छे से समझ में आ गया, जो भी मैंने बताया। कोई भी कंफ्यूजन कमेंट डाउन जरूर करिएगा। और पहला वीडियो था, अगर कुछ भी गलती होता है मेरे से, गलती हुआ है मेरे से, तो वो भी ज़रूर बताएगा। नेक्स्ट वीडियो हम लोग उसको पक्का सुधारेंगे। पहला वीडियो तो इतना लंबा, तो प्लीज़ ज़रूर पूरा देखिएगा, इन्फॉर्मेशन की बेस्ड है। ऐसे ही हम लोग वीडियो और लाएंगे, आप लोगों को पूरा नॉलेज दिया जाएगा हर एक चीज़ का बारे में SSD का। तो नेक्स्ट वीडियो हम लोग टाइप्स ऑफ SSD के बारे में, इस प्लेलिस्ट का जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें हम लोग टाइप्स ऑफ SSD के बारे में बात करेंगे। तो I hope आप लोग को अच्छा लगा होगा। ये था हम लोग का क्लास नंबर वन और pc knowledge playlist.